ram naam का जप हर दुख को कर सकता है दूर और दे सकता है सुख, सौभाग्य और संपत्ति। तो आइए जानते हैं दोस्तों, कैसे करते हैं ये ram naam का जप। शास्त्रों में अलग अलग उद्देश्यों के लिए अलग अलग मंत्र तथा उपाय बताए गए हैं। इनमें से कई उपाय ऐसे हैं जो कुछ समय लेते हैं, परंतु एक उपाय आदमी के जीवन की संपूर्ण इच्छा पूर्ण करने के लिए काफ़ी होता है। अब हमें उनमें से चयन करना होता है कि हम कौन सा उपाय ले या कौन सा मंत्र ले। जैसे कि गायत्री मंत्र, महामृत्युंजय मंत्र, नवार्ण मंत्र, इस तरह के अलग अलग उदाहरण हमारे सामने हैं। ये मंत्र बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होते हैं। हालांकि इनका प्रयोग केवल गुरु दीक्षा लेने के बाद ही करना चाहिए, तभी ये मंत्र फलदायी सिद्ध होते हैं, अन्यथा भारी नुकसान हो सकता है। परंतु ram naam एक ऐसा नाम है जिसे जपने के लिए ना तो किसी की दीक्षा लेने की आवश्यकता है, ना ही आचार्य चाहिए। बस शुभ मुहूर्त में शुभारंभ करें और देखिए चमत्कार। यदि आप केवल ram naam jape तो इससे आपकी पूरी जिंदगी बदल सकती है। जो महामृत्युंजय मंत्र में शक्ति है, जो गायत्री मंत्र में शक्ति है, वह शक्ति केवल आपको ram naam के आधार से भी मिल सकती है और इसकी साधना करने के लिए किसी भी गुरु की आवश्यकता नहीं होती और यह साधना बहुत सरल भी होती है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा है, कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उता ही पारा। अंततः आप जिस भी उद्देश्य के लिए नाम जप करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें, यदि सच्चे विश्वास और श्रद्धा के साथ शुभ कार्य किया जाए तो सफलता अवश्य मिलेगी। इसलिए अनुष्ठान के समय मन में कोई संदेह ना रखें। यदि आप अपने जीवन में सुख, शांति और सौभाग्य पाना चाहते हैं तो हरदम ram naam का जप करते रहना चाहिए। आपका कार्य स्वतः ही बनते चले जाएंगे, परंतु आपके मन में कोई इच्छा है जिसे पूरा करने के लिए आप ram naam का जप कर रहे हैं तो इसके लिए पुरश्चरण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पुरश्चरण करने के लिए सबसे पहले ram naam का सवा लाख बार जप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए कुछ नियम होते हैं जिसका पालन अनिवार्य होता है। ram naam मंत्र का अनुष्ठान करते हुए किसी भी शुभ मुहूर्त से ही आरंभ करना चाहिए। इसके बाद अपना मंत्र जाप शुरू करें। नाम जप आप अधिकाधिक कर सकते हैं। आप दिन में जितना ज़्यादा कर सकते हैं उतना करें। फिर भी आपको नियम ले लेना चाहिए कि प्रतिदिन कम से कम इतने हजार नाम जाप तो मैं पूरा करूँगा। मंत्र का कम से कम सवा लाख बार जप करना आवश्यक होता है। भगवान का नाम जप कभी भी किसी भी स्थिति में किया जा सकता है, परंतु शौचालय में, अपवित्र स्थानों में, अशुद्ध स्थानों में इसका नाम जप नहीं करना चाहिए।
अगर आप अपवित्र अवस्था में हो तो आपको हमेशा ये चीज़ याद रखनी है कि आपको अगर नाम जप करना है तो वो माला पे नहीं करना है, आप मानसिक नाम जप कर सकते हैं। अगर आप ram naam की साधना कर रहे हैं दोस्तों तो एक चीज़ हमेशा याद रखिए, इस दौरान आपको पूरी तरह से अंडा, मांस, मछली, शराब, तंबाकू, सिगरेट आदि तामसिक पदार्थों से दूर रहना चाहिए। न केवल जप और अनुष्ठान करते समय बल्कि बाद में भी सात्विकता के साथ ही आपको जीवन में रहना है। आपको जब भी आप साधना कर रहे हैं पूरी तरह से आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना है। आपको जीवन में कभी किसी को तकलीफ नहीं देनी है। अगर आपने ऐसा किया तो आपके जीवन के सारे पुण्य खत्म हो जाएंगे। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। ram naam का जब आपको कैसा लगा, इसकी साधना कैसी लगी, ये हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। धन्यवाद दोस्तों, रुकते हैं आज की वीडियो में यहीं पर। जय सिया राम।